नमस्कार दोस्तों, welcome again to my YouTube channel. Friends, आज हम इस वीडियो के अंदर 2019 एनडीए जो सेकंड पेपर था उसके बचे हुए बायोलॉजी के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। मैंने पहले एक वीडियो बना दी है जिसके अंदर पाँच छः क्वेश्चन मैंने डिस्कस किए हैं बिल्कुल डिटेल से और एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी प्रोवाइड किए ताकि फ्यूचर में कभी भी उस टॉपिक से क्वेश्चन आए तो आप लोगों का छूटे नहीं और आप लोगों को हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आए उसके अंदर, उस क्वेश्चन के अंदर। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं और बचे हुए क्वेश्चंस देखते हैं। अपना सबसे पहला क्वेश्चन है, thyroid gland produces a hormone called thyroxine which. अब पूछ लिया कि इसके अंदर कौन सा सही होगा। ए ऑप्शन है control blood glucose level, B option है control ovulation, C control metabolic rate, D maintain pregnancy. अब अपन थोड़ा सा ही पढ़ के जाते हैं कंपटीशन के लिए। आप लोगों ने पढ़ा होगा कि भाई thyroid gland thyroxine hormone release करता है और आयोडीन की कमी अगर हो जाए तो गोइटर रोग हो जाता है, इससे गले के अंदर गला फूल जाता है, थोड़ा स्वेलिंग आ जाती है। लेकिन इसने तो अपना जो पढ़ के गए थे वो क्वेश्चन के अंदर ही डाल के दे दिया सारा मटेरियल। तो ये एक्स्ट्रा नॉलेज जो जहाँ पे भी इसने इनपुट डाला है क्वेश्चन के अंदर, तो मैं आपको वो बताता हूँ अच्छे से एकदम डिटेल से, ताकि फ्यूचर में अगर थायराइड ग्लैंड से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो आपका छूटे नहीं। ये मेरी हंड्रेड परसेंट कोशिश रहेगी। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। जो थायराइड ग्लैंड होता है उसके जो मेन फंक्शन होते हैं वो होते हैं, आपका आंसर इसी लाइन से मिल जाएगा आपको, रेगुलेटिंग बॉडीज मेटाबॉलिक रेट। दूसरा काम होता है इसका, मसल कंट्रोल करता है, ब्रेन को डेवलप करता है और जो बोन्स होती हैं उनकी मेंटेनेंस भी करता है थायराइड ग्लैंड थायरोक्सिन हार्मोन की मदद से, और हार्ट एंड डाइजेस्टिव फंक्शंस को भी ये रेगुलेट करता है। ठीक है, अब एक और टर्म है, अगर बॉडी के अंदर ज़्यादा थायरोक्सिन हार्मोन रिलीज होने लग जाए तो उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे थायरोटॉक्सिकोसिस, थायरोटॉक्सिकोसिस। ठीक है, और इसके सिम्टम क्या होंगे? गोइटर हो जाएगा गले के अंदर, स्वेलिंग हो जाएगी नेक के अंदर। ठीक है, और सिम्टम्स क्या हैं इसके? जैसे कि इंटॉलरेंस ऑफ हीट, आपसे हीट बर्दाश्त नहीं होगी अगर आपको गोइटर हो रखा है तो। इरेगुलर मेंस्ट्रुअल साइकिल्स, ठीक है, उसके बाद में रैपिड और इरेगुलर हार्ट बीट हो जाएगी आपकी। ठीक है, आपकी भूख बढ़ जाएगी, इंक्रीज्ड एपेटाइट, फिर आपके जो बाल हैं वो पतले हो जाएंगे, उसके बाद में आपका वजन भी कम हो जाएगा। अब ये तो हमने पढ़ लिया कि ज़्यादा जब थायरोक्सिन हार्मोन रिलीज हो जाएगा शरीर के अंदर तो क्या क्या सिम्टम्स होंगे। ठीक है, अब जो अगर कम थायरोक्सिन हार्मोन रिलीज होगा शरीर के अंदर तो उस कंडीशन को बोलते हैं हाइपोथायरोडिज्म, हाइपोथायरोडिज्म। ठीक है, ये अगर चाइल्ड्स के अंदर कम रिलीज हो रहा है तो उनके अंदर क्या प्रॉब्लम दिखाई देगी आपको? मेंटल इम्पेयरमेंट होगा, यानी उनका जो दिमाग है ना वो अच्छे से डेवलप नहीं होगा, उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ होगी एंड उनकी ग्रोथ भी चाइल्ड्स की रुक जाएगी। अगर ये एडल्ट्स के अंदर होगा तो क्या क्या सिम्टम्स होंगे? फटीग होगी, फिर लो हार्ट रेट हो जाएगी, वेट गेन हो जाएगा, वेट बढ़ जाएगा आपका।
आपको भूख लगना कम हो जाएगी और आपकी मेमोरी भी पुअर हो जाएगी। तो ज़्यादा जब होता है तो क्या हो जाता है, आपको भूख ज़्यादा लगती है, ठीक है, फिर आपके वेट कम हो जाता है। इसके अंदर लगभग चीज़ें उल्टी हैं। तो चलिए अब हम अपना दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following is a bacterium that causes disease in human body. तो ये चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, ये उल्टे सीधे नाम, इनके अंदर आपको बस यही पता लगाना है कि बैक्टीरिया कौन सा है और आपका आंसर इसके अंदर मिल जाएगा। तो इनमें से जो पहला ऑप्शन है वो एक वायरस है, फिर जो दूसरा ऑप्शन है ट्राइपेनोसोमा गैम्बियंस, ये एक पैरासाइट है, ठीक है। और जो यूपीएससी का फेवरेट क्वेश्चन है पैरासाइट्स के अंदर से जो क्वेश्चन आता है वो आता है कि स्लीपिंग सिकनेस किस पैरासाइट से होती है, तो उसका नाम है ट्राइपेनोसोमा। मैं आपको क्वेश्चन भी फ्लैश कर देता हूँ, ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, 2019 का तो नहीं है, लेकिन ये देख लो आपके सामने क्वेश्चन है। ये स्लीपिंग सिकनेस वाला क्वेश्चन कम से कम तीन चार बार यूपीएससी ने पूछ लिया है एनडीए के पेपर के अंदर। दो बार तो मैंने ही पेपर सॉल्व करते समय इसको देखा है, एक बार तो मैंने खुद ने अटैम्प्ट लिया एनडीए का तब, और मैं previous year question paper solve कर रहा था तब मैंने इसको देखा है। तो क्वेश्चंस घुमा फिरा के वही आ जाते हैं क्या तो, या फिर उसी टॉपिक से आते हैं, इसलिए मैं आपको इतना डिटेल के अंदर पढ़ा रहा हूँ। अगर आप भी अपना खुद का होमवर्क करते हैं तो इतना डिटेल से किसी टॉपिक को पढ़ें ताकि आपको पढ़ने के बाद में मज़ा भी आए कि हाँ यार आज कुछ सीखा है, और अगर उस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आ जाए तो आपका छूटे नहीं, बल्कि आपको कॉन्फिडेंस मिले कि जो क्वेश्चन आपको आ नहीं रहा है वो भी आप अच्छे से अटेम्प्ट करके चले जाओ। अब जो अपना क्वेश्चन था उसको देखते हैं। फिर जो तीसरा ऑप्शन है साल्मोनेला टाइपी, ये एक बैक्टीरिया है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर भी यही है। चौथा जो ऑप्शन है प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, ये एक पैरासाइट है, यूनिसेलुलर प्रोटोजोआ है, जिससे मलेरिया होती है, तो ये भी याद रखना। और जो फीमेल एनोफिल मॉस्किटो होता है उसके काटने से होती है, ठीक है। चलिए अब हम अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following statements regarding viruses is not true. Question में दे रखा है नॉट ट्रू, तो viruses need living cells to reproduce, सही बात है। कोरोना भाई साहब ने बहुत तांडव मचा रखा है, आपको पता है ये बात। ऑल वायरसेज आर पैरासाइट्स, ये भी बिल्कुल सही बात है। पैरासाइट क्या होता है, जो दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट रहता है, तो वायरस लिविंग बॉडी के अंदर इंटर करके उसके अंदर फिर मल्टीप्लिकेशन करते हैं अपने आप का, रिप्रोड्यूस करते हैं अपने आप को और ज़्यादा, ठीक है। Viruses can synthesize their food through photosynthesis, अगर ये ऐसा कर ही लेते तो इनको लिविंग होस्ट की ज़रूरत क्यों पड़ती, तो ये इसका गलत है, मतलब ये इसका सही आंसर है। Viruses are similar to chemical substances outside the host, ये भी सही स्टेटमेंट है। तो इनमें से जो ट्रू स्टेटमेंट नहीं है वो है सी स्टेटमेंट। चलिए अब हम अपना अगला क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following diseases may be caused by deficiency of vitamin C, यानी विटामिन सी की डेफिशिएंसी अगर आपके शरीर के अंदर हो गई तो कौन सी डिजीज़ आपको हो जाएगी, तो इसका राइट आंसर है स्कर्वी डिजीज़। स्कर्वी डिजीज़ के जो सिम्टम्स हैं वो क्या हैं, आपके जो मसूड़े हैं जिनको गम्स बोलते हैं इंग्लिश के अंदर, उनके अंदर ब्लीडिंग होने लग जाएगी और आपकी स्किन के ऊपर वाइट स्पॉट्स हो जाएंगे एंड आपके जो जॉइंट्स हैं उनके अंदर स्वेलिंग हो जाएगी। तो ये सब सिम्टम्स हैं इस स्कर्वी डिजीज़ के। अब और दो तीन डिजीज़ के बारे में जान लेते हैं जिन विटामिन की वजह से वो होती हैं, लेकिन बची हुई जो भी डिजीज़ विटामिन की वजह से होती हैं वो आपका होमवर्क है कि आप खुद उसको नोट डाउन करें अपनी नोटबुक के अंदर और हो सके तो कमेंट सेक्शन के अंदर भी लिखें। अब जो इसके अंदर पहला ऑप्शन दे रखा है रिकेट्स, तो ये विटामिन डी की कमी से होता है। इसके अंदर आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं। विटामिन डी के जो इम्पोर्टेंट सोर्सेज हैं वो एक तो सनलाइट है, ठीक है, उसके बाद में मछलियाँ हैं जैसे कि सालमोन, टूना एंड मैकरेल, ये मछलियाँ हैं, इनसे हमको विटामिन डी अच्छे से मिलता है अगर हम इनको खाएं तो। जो रेबीज़ है वो रेबीज़ नामक वायरस से फैलता है। कोई भी जानवर इससे इन्फेक्टेड होता है तो उसके जो सलाइवा होता है लार से, अगर वो हमको काट गया तो उसकी लार से ये रेबीज़ फैलता है, ठीक है। फिर विटामिन ए जो होता है जिसको रेटिनॉल बोलते हैं, उससे नाइट ब्लाइंडनेस होती है उसकी कमी के वजह से। अब मैं आपको बताऊंगा कि कुछ मिनरल्स होते हैं जिनकी कमी से बॉडी के अंदर क्या-क्या डिजीज़ होती हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे दो तीन सवाल करूंगा और उनके ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बना रखी है। आई बटन पे क्लिक करके और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आपको, वहाँ पे जाके आप वो वीडियो देख सकते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन बार-बार पूछे जाते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन है ड्राइएस्ट डेजर्ट ऑफ वर्ल्ड। ये आपकी स्क्रीन पे फ्लैश हो रहा है क्वेश्चन, क्योंकि ये क्वेश्चन पास्ट ईयर पूछा गया है पेपर्स के अंदर एनडीए के। तो डेजर्ट से रिलेटेड आपके कोई भी डाउट हो तो मैंने डिटेल में वीडियो बना दी है, सारे कॉन्टिनेंट्स के डेजर्ट उसके अंदर क्लियर किए गए हैं। तो वो आप आई बटन पे क्लिक करके या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक या फिर चैनल पे विजिट करके आप कहीं से भी वो वीडियोस देखें। दूसरा क्वेश्चन है the Agulhas current flows in. जो एगुलाज करंट है, ओशियनिक करंट्स पे मैंने बहुत अच्छी वीडियो बनाई है, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आपको, नहीं तो आई बटन पे आप वहाँ से चेक कर लें, तो आप, आप इस क्वेश्चन का आंसर देना। तीसरा क्वेश्चन भी ओशियन करंट के ऊपर ही है, गल्फ स्ट्रीम इज एन. ये सीधा पूछ लिया, आपको पता है गल्फ स्ट्रीम एक, मैं आपको आंसर ही दे देता हूँ, ओशियनिक करंट है। ऑप्शन भी आप देख लो क्या दे रखे हैं। अब जो डायरेक्शन जो ओशियनिक करंट्स और विंड्स का नदर्न हेमिस्फीयर में और सदर्न हेमिस्फीयर में कैसे इम्पैक्ट होता है, उसके लिए coriolis force का इम्पैक्ट पड़ता है। तो coriolis force के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई है, आप चेक कर सकते हैं उसको, क्योंकि वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है करंट्स और विंड्स के मूवमेंट के अंदर नदर्न एंड सदर्न हेमिस्फीयर में। और coriolis force इक्वेटर पे क्या इम्पैक्ट होता है, इक्वेटोरियल रीजन में क्या इम्पैक्ट होता है और पोल्स पे क्या इम्पैक्ट होता है, डिटेल के अंदर आपको उसमें एक्सप्लेनेशन मिलेगी, तो वो वीडियो भी आप देखना। अब जो कैल्शियम है, अगर उसकी बॉडी के अंदर कमी होगी तो हमारी जो हड्डियां हैं वो कमज़ोर हो जाएंगी, ठीक है। और जो फॉस्फोरस है मिनरल, उसकी कमी होगी तो हमारे दांत खराब हो जाएंगे और हड्डियों पे भी इसका इम्पैक्ट पड़ता है। तो दोस्तों इसी के साथ ही वीडियो का अंत करते हैं। I hope आप लोगों को नॉलेज मिल रहा होगा।
अगर हाँ तो लाइक बटन दबाना, उससे हमको मोटिवेशन मिलता है ताकि और अपडेटेड वीडियो मैं आपके लिए लेके आऊँ और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि जो भी कोई कंपटीशन की तैयारी कर रहा है उसको बेनिफिट मिल सके। Thank you so much for watching this video and have a great day ahead.